मध्यप्रदेश में संगठन विस्तार चलाया जा रहा है। नमो संघ का उद्देश्य सत्ता नहीं व्यवस्था परिवर्तन का है। भ्रष्टाचार, जातिवाद, अलगाववाद मुक्त अखंड भारत निर्माण करना है और मोदी सरकार की जन हितेषी योजनाओं को आम जनता तक पंहुचाना और उनको लाभ दिलाने का काम करना है। पूरे प्रदेश में नमो संघ का सदस्यता अभियान प्रारंभ किया जाएगा एवं सभी जिलों में जन जागरण यात्राएं और जन समस्याओं को लेकर शिविर लगाए जाएंगे, जिसमें आज भिंड जिले की उमरी पंचायत से जन समस्या शिविर आयोजित किया गया है। मोदी सरकार ने जनहित में सैकड़ों जन कल्याणकारी योजनाओं को लाकर आम आदमी के हित में बहुत सराहनीय कार्य किया है। इसके बाद मीटिंग में पधारे कई गरीब किसान भाई, मजदूर भाई एवं सैकड़ों माताओं बहनों ने अपनी समस्या बताई और ग्रामवासियों ने बताया कि कोरोना जैसी महामारी में भी सैकड़ों परिवारों को खाद्यान्न भी नहीं मिल पाया है। ग्रामवासियों ने एक एक शिकायती पत्र लिखकर भारतीय नमो संघ के प्रदेश अध्यक्ष को दिया, जिसमें बताया गया कि ग्राम के सरपंच और सचिव द्वारा विकास के नाम पर आए लाखों रुपयों को डकार लिया है और कई माह से गरीब बीपीएल परिवार के लोगों को कोई खाद्य सामग्री नहीं बांटी गई है। ग्रामवासियों ने आगे बताया कि गांव में न कोई सड़क निर्माण हुए और न ही सरपंच सचिव ने कोई विकास कार्य किए। इसके बाद राष्ट्रगान के साथ उक्त बैठक का समापन किया गया। इस अवसर पर मंडल अध्यक्ष जाबिर खान, उपाध्यक्ष गोविंद यादव, भूरे खान, हमीद खान, रामनाथ सिंह कुशवाहा, रामबाबू सोनी, बच्चू सिंह बघेल, राम प्रकाश यादव, राजेश कुशवाहा, अशोक बघेल, सत्यवीर सिंह, राम लखन शाक्य, कल्लू सिंह, करू खान, नरेश यादव, जयवीर यादव, गोविंद कुशवाहा, जाकिर भाई सहित सैकड़ों ग्रामवासी और नमो संघ के कार्यकर्ता मौजूद रहे। जिला भिंड से संवाददाता विवेक सोनी की रिपोर्ट।
कितना बजट और कितना पैसा उमरी विकास के नाम पर आया, उसकी हमें संपूर्ण जानकारी उपलब्ध कराई जाए। 28 दिन के अंदर अगर जनपद सीओ, जनपद अध्यक्ष और ग्राम पंचायत का सचिव जानकारी नहीं देता है तो एक आयोग बन गया है भारत देश में। हर प्रदेश के अंदर वो आयोग है जिसका नाम है राज्य सूचना आयोग। 28 दिन के।